हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Mudra Daksha में। मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने वीडियोस की श्रृंखला में। अब हम क्लास सिक्स्थ की NCERT का चैप्टर नंबर सिक्स्थ स्टार्ट करते हैं, जो कि है NEW QUESTIONS AND IDEAS। सबसे पहले हम GAUTAMBUDDHA की कहानी पढ़ेंगे। siddharth, जिनको कि गौतम के नाम से भी जाना जाता था, वो बुद्धिज़्म के संस्थापक थे। उनका जन्म ढाई हज़ार वर्षों पहले हुआ था। ये वो समय था जब काफ़ी सारे बदलाव देखने को मिल रहे थे लोगों के जीवन में और काफ़ी सारी चीज़ों में। महाजनपदा के जो राजा थे वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो चुके थे। नए-नए शहर विकसित हो रहे थे, लोगों के जीवन में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन आ रहे थे। शहरी जीवन और उसके साथ-साथ गांव के जीवन में भी काफ़ी बदलाव देखने को मिल रहे थे। Many thinkers were trying to understand these changes of the society. वो जानना चाहते थे कि सोसाइटी में इन चेंजेस का कारण क्या है। उसके साथ-साथ वो जीवन का असली मतलब भी जानना चाहते थे। GAUTAMBUDDHA एक छोटे से गना, जिसका नाम था सक्य गना, को बिलोंग करते थे। वो एक क्षत्रिय थे। काफ़ी युवा अवस्था में उन्होंने अपने घर के हर सुख सुविधाओं का त्याग कर दिया था ज्ञान की तलाश में। वो दर दर भटके, उन्होंने काफ़ी सारी सभाएँ करी, उन्होंने काफ़ी सारे वाद विवाद करे ताकि वो इस निष्कर्ष पे पहुँच सकें कि आखिर जीवन का मतलब क्या है। अंत में उन्होंने ये फैसला किया कि वो अपना खुद का रास्ता चुनेंगे, चिंतन मनन करेंगे और अपने सवाल का जवाब खोजेंगे। उन्होंने पीपल के वृक्ष के नीचे बोध गया बिहार में अपने चिंतन मनन को किया। वहीं पर उन्हें सिद्धि की प्राप्ति हुई। उसके बाद उनको siddhartha को Buddha, जिसका कि मतलब है द वाइज वन, के नाम से जाना जाने लगा। उसके बाद सारनाथ के निकट, जो कि वाराणसी में है, उन्होंने पहली बार अपनी शिक्षा दी। उन्होंने आगे का अपना सारा जीवन एक पथिक के रूप में बिताया। एक जगह से दूसरी जगह जाते जाते लोगों को शिक्षा देते और अंत में उनकी मृत्यु हो जाती है कुशीनगर में। GAUTAMBUDDHA ने सिखाया था कि जो जीवन है वो पीड़ा और दुख से भरा हुआ है। ये पीड़ा और दुख क्रेविंग्स यानी कि लालसा और इच्छाओं के कारण आता है। ये इच्छाएं वो हैं जिनका कि कभी भी अंत नहीं किया जा सकता।
जो लोग हैं वो कभी संतुष्ट नहीं होते। जैसे एक इंसान को अगर साइकिल मिल जाती है तो उसकी ऐसी इच्छा होती है कि उसे मोटरसाइकिल मिल जाए। अगर मोटरसाइकिल होती है तो उसकी इच्छा होती है कि उसे चार पहिया वाहन कार मिल जाए और इस तरीके से उसकी इच्छाओं का अंत कभी भी नहीं हो सकता। बुद्धा ने कहा कि ये थर्स्ट है, प्यास है, जिसको कि उन्होंने TANHA का नाम दिया। उन्होंने सिखाया कि ये जो कांस्टेंट क्रेविंग्स यानी लालसाएँ हैं, इच्छाएँ हैं, इनको हटाया जा सकता है अगर हम संयम का पालन करें तो। उन्होंने लोगों को दयालु रहने की शिक्षा दी। उन्होंने कहा कि हमें जीवन की इज्जत करनी चाहिए, भले ही वो जीवन आपका हो, किसी और का हो, किसी जीव जंतु का हो, भले ही किसी तुच्छ प्राणी का क्यों ना हो, आपको किसी के भी जीवन की इज्जत करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि आपके जो कर्म हैं, भले ही वो अच्छे हों या बुरे, वो आप पर प्रभाव डालेंगे। उनका परिणाम और उनका असर आपको देखने को मिलेगा आपके इस जीवन में, अन्यथा अगले जीवन में। गौतम बुद्ध ने अपनी शिक्षा का प्रसार उस भाषा में किया था जिस भाषा को उस समय के लोग इस्तेमाल करते थे, जो कि थी प्राकृत भाषा। उन्होंने लोगों को प्रोत्साहित किया था और कहा था कि आप किसी और की कही हुई बातों पर विश्वास मत करिए, आप चिंतन करिए, मनन करिए और उस बात का शोध करिए, तब जा कर के आप उस बात पर विश्वास करिए। ये जो इमारत आपको सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, ये स्तूपा है सारनाथ वाराणसी का। इसी स्तूपा में गौतम बुद्ध ने पहली बार अपनी शिक्षा को प्रदान किया था। आइए अब हम गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़ी हुई एक बहुत ही रोचक कहानी सुनते हैं, the story of Kisagotami. एक बार की बात है, एक औरत जिसका की नाम था किसा गौतमी, जिसका बेटा मर गया था। उसके बेटे की मृत्यु के बाद वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और अपने बेटे को गोद में लेकर दर दर भटकने लगती है और लोगों से मदद की मांग करती है और कहती है कि क्या कोई ऐसा व्यक्ति है जो मेरे बेटे में फिर से प्राण डाल दे। एक दयालु आदमी की नज़र उस पर पड़ती है, वो उसे गौतम बुद्ध के पास लेकर के जाते हैं। गौतम बुद्ध उससे कहते हैं कि तुम मुझे एक मुट्ठी सरसों के दाने ला करके दो। वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। वो सोचती है कि अगर मैं एक मुट्ठी सरसों के दाने इन्हें ला करके दे दूँगी तो ये मेरे बेटे की, बेटे के जीवन को लौटा देंगे। उसे रोकते हुए गौतम बुद्ध कहते हैं कि सरसों के दाने उस घर से लेकर के आना जिसके घर में किसी की भी मृत्यु आज तक ना हुई हो। वो औरत दर दर भटकती है और ऐसे घर की तलाश करती है जहाँ किसी की भी मृत्यु ना हुई हो, पर उसे ऐसा कोई घर नहीं मिलता जहाँ किसी की मृत्यु ना हुई हो। किसी के पिता, माता, बहन, भाई, कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर होता है जिसकी मृत्यु हुई होती है।
इस तरह उसे ऐसा कोई भी घर नहीं मिलता जहाँ से वो सरसों ला सके। इस कथा के माध्यम से गौतम बुद्ध उसे ये बात सिखाते हैं कि इस पूरे संसार में कोई भी मनुष्य ऐसा नहीं है जो हमेशा यहीं रहे। हर मनुष्य इस धरती पर आता है और फिर कुछ समय के बाद उसे लौट करके यहाँ से जाना होता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। आज के वीडियो के लिए इतना ही। आगे की वीडियो के लिए हम अपनी अगली वीडियो में डिस्कशन करेंगे। Thank you very much.